Hello friends, welcome back again. Last video में मैंने आपको H S R P layer three device पर यानी लेयर थ्री स्विच पर कॉन्फ़िगर करके दिखाई थी। उसमें मैंने अपना मेथड वन बताया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि कैसे हम लेयर थ्री स्विच के इंटरफेस को लेयर थ्री इंटरफेस बनाकर उस पर आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करके HSRP कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं, उसमें मैंने मेथड वन बताया था। आज मैं आपको मेथड टू बताने वाला हूँ। इसमें मैं क्या करने क्या वाला हूँ, जो मेरा लैन इंटरफेस है उसमें वो मैं अपने वीलैन के अंदर उसमें आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करूँगा और जो वैन इंटरफेस यानी स्विच टू राउटर के बीच में जो कनेक्शन है उसको मैं यहाँ पे लेयर थ्री इंटरफेस बना के उस पर आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करके और फिर यहाँ पे राउटिंग करके मैं अपना HSRP कॉन्फ़िगर करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो में आपको मेथड टू बता देता हूँ कि कैसे आप HSRP कॉन्फ़िगर कर सकते हैं लेयर थ्री स्विच पर। तो यहाँ पे देखिए जो टोपोलॉजी है वो मेरी सेम है, जो मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बताया था मेथड वन के अंदर, वही टोपोलॉजी मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं अपने पी सी वन पे जाता हूँ। इसमें मैं आपको आईपी दिखा देता हूँ मैंने आईपी क्या दी हुई है। तो यहाँ पे इसको इसके कंसोल के अंदर जाता हूँ। इसमें देखिए यहाँ पे मैं अपना कंसोल के अंदर जाने के बाद इसमें देखिए आईपी मैंने यूज किया ten dot twenty one eight dot ten और सबनेट मास्क ट्वेंटी फोर का, और जो मैंने यहाँ पे गेटवे दिया है वो मैंने एट डॉट फिफ्टी का दिया है। यानी जो इंटरफेस पे मैं यहाँ पे लैन साइड इंटरफेस पे अपना आईपी कॉन्फ़िगर करूँगा वीलैन के अंदर, वही मैंने यहाँ पे गेटवे दिया है। अब मैं अपने लेयर थ्री स्विच वन डिवाइस पे चले जाता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले जाऊँगा मैं कॉन्फ़िगरेशन मोड के अंदर। इसके बाद यहाँ पे सबसे पहले मैं अपने लैन साइड इंटरफेस पर मैं आईपी दूंगा, जो कि मैं वीलैन वन के अंदर ऊपर देने वाला हूँ, क्योंकि वीलैन वन हमारा बाय डिफ़ॉल्ट कॉन्फ़िगर होता है। अभी मैंने कोई वीलैन यहाँ पे कॉन्फ़िगर नहीं किया है, तो इंटरफेस वीलैन वन के ऊपर ही मैं आईपी देने वाला हूँ। तो यहाँ पे जाता हूँ मैं इंटरफेस वीलैन वन के अंदर, यहाँ पे मैं आईपी एड्रेस देता हूँ ten dot twenty one eight dot fifty, उसका सबनेट मास्क देता हूँ और फिर एंटर प्रेस करता हूँ और नो सेट कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने लैन इंटरफेस साइड मैंने अपना यहाँ पे वीलैन के ऊपर आईपी एड्रेस दे दिया है। अब मैं अपने यहाँ पे वैन साइड इंटरफेस पर अपना यहाँ पे इंटरफेस को यहाँ पे लेयर थ्री इंटरफेस बनाकर इस पर आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करने वाला हूँ। तो इसके बाद मैं यहाँ पे इंटरफेस फास्ट ईथरनेट जीरो स्लैश टू पर जाता हूँ। सबसे पहले यहाँ कमांड यूज करता हूँ no switch port. No switch port करने के बाद देखिए हमारा इंटरफेस लेयर थ्री इंटरफेस बन जाएगा। इसके बाद मैं इस पर आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं अपना आईपी एड्रेस दे देता हूँ ten dot twenty one sorry ten dot twenty two eight dot one में यहाँ पे आईपी एड्रेस देने वाला हूँ। ये मैं नेटवर्क यूज कर रहा हूँ ten dot twenty two eight dot zero का नेटवर्क यूज कर रहा हूँ। तो आईपी एड्रेस मैं यहाँ पे रखने वाला हूँ ten dot twenty two eight dot one और फिर इसका सबनेट मास्क देता हूँ, फिर एंटर प्रेस करता हूँ। इसके बाद इसको मैं नोट आउट कर लेता हूँ। अब साथ ही मैं अपनी लेयर थ्री स्विच के ऊपर यहाँ पे राउटिंग भी इनेबल कर लेता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे मुझे राउटिंग इनेबल करने के लिए आईपी राउटिंग कमांड यूज करनी है। आईपी राउटिंग कमांड यूज करने के बाद यहाँ पे देखिए मेरी राउटिंग इनेबल हो जाएगी। अब मैं यहाँ पे आई जी आर पी रोड कॉन्फ़िगर करने वाला हूँ। तो इसके लिए मैं राउटर ए आई जी आर पी और टेन लिखता हूँ और एंटर प्रेस करता हूँ, नो ऑटो समरी लिख देता हूँ, एंटर प्रेस करता हूँ। यहाँ पे नेटवर्क यहाँ पे इंट्रोड्यूस कर लूँ zero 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 dot zero. उसके बाद एंटर प्रेस करता हूँ। तो ये हमने ई जी आर पी यहाँ पे रन कर दिया है। सेम तरीके से अब हम स्विच टू यानी लेयर थ्री स्विच टू पर जाएंगे। वहाँ पे हम आईपी एड्रेस को कॉन्फ़िगर करेंगे। LAN side interface IP address जो कॉन्फ़िगर करेंगे वो करेंगे हम ten dot twenty one eight dot fifty one. और जो वैन साइड इंटरफेस पे हम यहाँ पे आईपी कॉन्फ़िगर करेंगे, जो उसकी लेयर थ्री स्विच बना के सॉरी लेयर थ्री इंटरफेस बना के उस पर आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करने वाले हैं, वो करने वाले हैं ten dot twenty three dot eight dot one. और सेम तरीके से पे ई आई जी आर पी भी रन कर देता हूँ। इतना काम करने के बाद अब मुझे जाना है अपने राउटर के ऊपर।
राउटर के ऊपर आ जाने के बाद अब यहाँ पे देखिए सबसे पहले मुझे करना क्या है, मुझको यहाँ पे क्रिएट करना है एक लूप बैक। तो यहाँ पे मैं इंटरफेस लूप बैक वन क्रिएट कर लेता हूँ, जिसमें मैं आईपी देने वाला हूँ eight dot eight dot eight, यानी गूगल सर्वर का यहाँ पे मैं आईपी देने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं आईपी एड्रेस देने के बाद यहाँ पे सब नेट मार देता हूँ, उसका एंटर कर लेता हूँ और लूप बैक का इंटरफेस को मैं यहाँ पे नो सेट कर लेता हूँ। अब मैं यहाँ पे अपना कॉन्फ़िगर करने वाला हूँ E I G R P. E I G R P यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर देता हूँ। साथ में साथ में मैं क्या करने वाला हूँ, जो इंटरफेस है मेरे राउटर से कनेक्टेड, उन पर भी मैं इंटरफेस पे वन बाई वन मैं यहाँ पे आई पी एड्रेस कॉन्फ़िगर कर देता हूँ। ये काम करने के बाद सबसे पहले अब मुझे करना क्या है कि मैं अपना कनेक्टिविटी चेक करनी है, नहीं पीसी से मेरा यहाँ पे जो आई एस पी राउटर है वो जो एट डॉट एट मैंने आई पी दिया है लूप बैक पे, वो पिंग कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। फिर उसके बाद मैं अपना नेक्स्ट काम यहाँ पे अपने HSRP यहाँ पे कॉन्फ़िगर करूँगा। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं अपने पी सी वन पे जाता हूँ। पी सी वन पे जाने के बाद मैं यहाँ पे पिंग करता हूँ एट डॉट फिफ्टी, जो मेरे लैन इंटरफेस साइड का आई पी है उसको पिंग करने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे पिंग सक्सेसफुल हो रहा है। अब मैं अपनी वैन साइड इंटरफेस के आई पी को यहाँ पिंग करता हूँ, जो मेरी एट डॉट वन है, यानी इस लेयर थ्री स्विच का जो इंटरफेस है, जो मैंने लेयर थ्री इंटरफेस बनाया था eight ten dot twenty one eight dot one, sorry ten dot twenty two eight dot one को मैं पिंग करने की कोशिश करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मेरा कनेक्टिविटी बन पा रहा है पी सी वन से। अब मैं अपने यहाँ पे I S I S P router से यहाँ पे कम्युनिकेशन करने की कोशिश करता हूँ, जो कि मेरा यहाँ पे पिंग है एट डॉट एट डॉट एट को मैं यहाँ पे पिंग करता हूँ। तो यहाँ पे पिंग मेरा सक्सेस हो रहा है, यानी कनेक्टिविटी मेरी बन पा रही है। मेन काम होता है कनेक्टिविटी बनाने का। तो यहाँ पे हमारे पी सी वन से राउटर यानी आई एस पी राउटर है उसके बीच में कनेक्शन बन चुका है। अब हम HSRP configure कर सकते हैं अपने लेयर थ्री डिवाइस के ऊपर। कॉन्फ़िगर कैसे करना है वो हमें इंटरफेस वीलैन वन के ऊपर ही हमें कॉन्फ़िगर करनी है। तो इसके ऊपर मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई हुई है पहले HSRP कैसे कॉन्फ़िगर करना है आपको, तो वो आप उन वीडियो को देख के HSRP configure कर सकते हैं। अब बाकी काम आपका सेम रहेगा। इंटरफेस वीलैन के अंदर जाना है, standby लिखना है, ग्रुप नंबर लिखना है, आईपी एड्रेस देना है जो वर्चुअल आईपी एड्रेस है। देने के बाद आपको यहाँ पे I S S R P configure हो जाएगा, राउटर हमारा बन जाएगा, जो हमारा लेयर थ्री स्विच है हमारा वो बन जाएगा एक्टिव, जिस पे हम पहले कॉन्फ़िगर करेंगे। सेम तरीके से हम अदर स्विच पर अपने लेयर इंटरफेस वीलैन के अंदर जाके अपना यहाँ पे HSRP configure कर सकते हैं। तो अगर आपने बाकी वीडियो देखी है मेरी HSRP मैंने कैसे कॉन्फ़िगर किया है राउटर के ऊपर और लेयर थ्री डिवाइस के ऊपर, तो सब उन वीडियो को देखकर आप HSRP configure कर सकते हैं। तो सेम तरीका रहेगा HSRP configure करने का, कोई नया तरीका नहीं है यहाँ पे अलग से। मेन चीज़ होता है कनेक्टिविटी जो मैंने आपको बना के दिखा दी है। तो ये था मेथड टू। अब मैं आपको मेथड थ्री बताऊँगा अपनी नेक्स्ट वीडियो में कि कैसे मेथड थ्री में हम लेयर थ्री डिवाइस पर HSRP configure करेंगे।